Hey everyone, welcome to biology at ease. आज की वीडियो में आप सभी से discuss करने वाली हूँ easiest way to learn periodic table. इस वीडियो में मैं जो आपको तरीका बताऊंगे periodic table के elements को, sequence को याद करने का वो वही तरीका है जो कि मैंने अपने school time पे learn किया था और उसी तरीके की वज़े से कहीं न कहीं मुझे help मिली जिसके वज़े से मैं class 12 में 99 marks score कर पाई chemistry में तो इस वीडियो में हम discuss करेंगे सबसे easy और funny तरीका जिससे आप easily periodic table learn कर सकते हैं सबसे पहले periodic table आपको learn करवाने का जो तरीका मैं आपको बदाने वाली हूँ उससे पहले कुछ चीजे में clear करना चाहती हूँ सबसे पहली चीज आपको हर symbol क्या कहता है हर symbol किस element को represent करता है ये learn करना होगा जैसे कि AL stands for aluminium, C stands for carbon, N stands for nitrogen, O stands for oxygen ये सब चीजे आपको learn करनी होगी तो पहली चीज ये है कि आपको symbol कौन सा symbol किस element ले use होता है ये पता होना चाहिए दूसरी चीज, periodic table में जब भी आप elements का sequence learn करते हैं तो आपको पूरी periodic table learn करने की कोई ज़रूरत नहीं है starting के जो आपके 36 elements होते हैं, krypton तक जो आपके elements होते हैं आपको यही sequence ज़्यादा तर exams में पूछे चाते हैं यही most frequently asked and most important elements होते हैं जिनका sequence आपको पता होना चाहिए तो मैं आपको sequence learn करवाऊंगी element number 1 से लेकर element number 36 that is hydrogen से लेकर krypton तक का साथ ही जो most important groups हैं periodic table के जैसे कि group number 14, 13, 15, 16 and group number 1 and 2 इनको याद करने का भी तरीका बताऊंगी क्योंकि इन ही groups के elements जादा तर questions में पूछे जाते हैं इन ही groups के element के features आपको जादा तर chemistry exams में learn करने होते हैं तो इस periodic table को सबसे पहले समझने से पहले यह जान लेते हैं कि आपकी जो periodic table होती है उसमें कितने groups होते हैं 18 groups होते हैं और आपके 7 periods होते हैं अब मैं आपको elements का sequence learn करवाने वाली हूँ लेकिन आपको यह format आना चाहिए जो यह building बन रही है periodic table की यह बनानी आपको आनी चाहिए ठीके इसका कोई trick नहीं है यह आपको खुद बनानी पड़ीगी आप कुछ भी building imagine कर लीजिए कोई भी story form करके format बनाए लेकिन format बनाना आपको आना चाहिए मैं आपको sequence learn कराऊंगी कि इस building में आपको इन elements को कैसे fill करना है ठीक है? तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं आपके number 1 से लेकर number 36 तक sequence कैसे learn किया जाए बहुत ही funny sequence है बहुत मसा आएगा learn करने में try जरूर करिएगा तो मैंने क्या किया हुआ है? आपके जो elements हैं इनके symbols को combine करकर एक line बनाई हुई है एक song बनाया हुआ है उस song को आप बार बार repeat करिए और देखिए कि आपको learn होता है या नहीं ठीक है? तो पहले में क्या करूँगी? number 1 से लेकर number 36 तक आपको तोड़ तोड़ कर breaks में आपको learn करवाऊंगी और last में हम final song साथ में गाएंगी देखते हैं कि आपको learn होता है या नहीं ठीक है? तो group number 1 जो आपका group number 1 है उसका पहला element कौन सा है? H, H stands for hydrogen तो मैंने कैसे learn करावा है देखिए जो भी words में आपको बोल रही हूँ जो भी alphabets में आपको बोल रही हूँ तो हम किस sequence में चल रहे हैं? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 जैसे counting चलती है उस sequence में हम चलेंगे तो मैंने कैसे learn करा है? H, then helium hydrogen के बाद आता है helium तो आपको hydrogen, helium, lithium, beryllium ऐसे बोल कर याद करने की ज़रुती हैं हम short form में learn करेंगे mnemonics की form में learn करेंगे तो मैंने कैसे learn किया है देखिए ह, ह, ल, ब, ब, स, न, उ, फ element number 1 से लेकर element number 9 तक हमने learn कर दिया symbols learn करें symbol के meaning आपको खुद पता होना चाहिए कि ह, ह में ह, पहला वाला जो ह है वो hydrogen के लिए है दूष्णा वाला जो हो हो है वो helium के लिए है तो आपको periodic table मेरे तरीके से अगर learn कर आए है तो सबसे पहले element number 1 से लेकर element number 36 तक कौन सा सिंबल किस element को represent कर रहा है उसको learn कर दीजेगा sequence learn करने के जिम्यदानी मेरी ठीक है तो हमने 1 से लेकर 9 तक कैसे learn किया हाहलबबसना ओफा इसका क्या मतलब है hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen and fluorine हाहलबबसना ओफा second line हमारे गाले की कहती है हमने कहा तक learn कर लिया है element number 18 तक learn कर लिया है अब जो हमारे last की line है जिसमें की पूरे 18 elements है इसको learn करने का सबसे funny तरीका मैंने Tamil language यूज़ करी है although यह Tamil language नहीं है लेकिन जब मैंने learn किया था तो मुझे ऐसे लग रहा था कि मैं कोई South Indian language बोल रही हूँ वो क्या है देखे केसा सक्टीव सर्मन फीको निकुजन गागे अस से बढ़कर ये क्या हुआ आपने element number 19 से लेकर element number 36 तक सारे elements बोल दिये हैं कैसे केसा सक्टीव सर्मन फीको निकुजन गागे अस से बढ़कर तो आपकी element number 1 से लेकर element number 36 तक periodic table 39 के सौंग में खतम हो रही है हहलबब साना ओफा line number 1 line number 2 कहती है नीना मगल सीपस सलर line number 3 कहती है केसा सक्टीव सर्मन फीको निकुजन गागे अस से बढ़कर क्या पता पहली बार मेरे ये ट्रिक सुनने में मेरा ये सौंग सुनने में आपको लगे कि ये difficult है लेकिन एक बार आप इन सारी चीज़ों को जो elements मैंने आपको बोले और जिस tone में बोले है उसको repeat करके देखिए आपको easily learn हो जाएगा इसी ट्रिक की help से मेरे काजन्स जिन्होंने chemistry मुझसे पढ़ी थी तो मैंने उन्हें product table learn करवाई थी साथ ही मेरे classmates जिन्हें product table के sequence learn नहीं हो पारे थी elements के तो मैंने उनकी भी help करे थी और उन्हों को भी ये काफी interesting लगा तो इसलिए मुझे जो लगा जब उस टाइम पर मेरे friends की इतनी help वी थी sequence को मेरे सॉंग के तरीके से याद करने में तो क्या पदा आप सभी की help हो जाए तो एक बार फुटा-फुट से revise करते हैं अपने song को हहल बबसाना ओफा नी नामग अल सीपसल अर केसा सकटीवा सर्मनफी को निकुजन गागे असे बढ़कर element no.1 से रेकर 36 तक आपने learn कर दिया है इसके बाद हम important groups पर आते हैं important groups जो यह आपके group no.1 2, 13, 14, 15, 16 है इसके elements हम याद करेंगे ठीक है तो हम आते हैं group no.1 पर group no.1 के elements से आपके hydrogen hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium and phrencium तो इसको कैसे learn कर रहा है आपने देखिए हर ली ना की रब से फर्याद आपने निमोनिक्स यूज करे हैं क्या यूज किया है हर, हर stands for hydrogen, li, lithium इसलिए मैंने कहा है कि कौन सा symbol किस element को represent कर रहा है यह आपको पहले learn करना पड़ेगा तब ही आप tricks यूज करके sequence को learn कर सकते हैं, तो group no.1 जो आपका group no.1 है इसके elements कैसे learn किये हमने? हलीना की रब से फर्याद, ठीक है? अब हम आते हैं group no.2 पे group no.2 की elements को याद करने का तरीका बहुत ही simple और बहुत ही funny है यह क्या कहता है? बेटा मांगे बेटा B.E. for बेटा बेटा मांगे कार सुंदर बाप राजी बेटे ने अपने पापा से कार मांगी और राजी हो गये कार देने के लिए बेटा मांगे मांगे M.G. for magnesium बेटा मांगे कार सुंदर बाप राजी तो हमने क्या क्या ग्रूप 1 और ग्रूप 2 के elements learn कर दिये हैं इसके बाद हम आते हैं ग्रूप नामर 13 पे ग्रूप नामर 13 में आप देखिए आपने यहां तक तो learn किया हुआ है B.L.G.A. यह तो आपका हाला बाबा वाले sequence में इंक्लूट हो चुका है तो आपको सर्फ दो ही चीज़े याद करनी है IN और TI वारे symbols तो आपने कैसे learn किया बल गा इंटी ग्रूप नामर 13 कहता है बल गा इंटी ठीक है बल गा इंटी ग्रूप नामर 14 ग्रूप नामर 14 में भी आपने G तक learn किया हुआ है जब आप इस तरीके से learn कर रहे हैंगे sequence हल अब बाबा वाले pattern में तो आपने यहां तक include कर दिया है अब आपको learn क्या करना है सुन PUBG खेलते हैं ग्रूप नामर 14 के last two elements कहते हैं सुन PUBG खेलते हैं ग्रूप नामर 13 बलगा इंटी ग्रूप नामर 14 आपको यहां तक आता है क्योंकि आपने ग्रूप नामर 36 तक आपको आता है कि कौन से element कहां पर है last में ग्रूप नामर 14 में आता है सुन PUBG खेलते हैं SN and PB ग्रूप नामर 15 कैसे learn करेंगे ग्रूप नामर 15 में आता है नेपाल, पाकिस्तान, उस्ट्रेलिया सब बिमार हो गए नेपाल N stands for nitrogen फिर phosphorus और ऐसे ही करके बाकी elements साबको learn हो जाएंगे नेपाल, पाकिस्तान, उस्ट्रेलिया सब बिमार हो गए कहां होए ग्रूप नामर 15 में ग्रूप नामर 16 कहता है उससे टेपो, टेपना किसे कहता है हम common language में टेपना बोलते है कि ये इससे टेप रहा है मतलब इससे cheating कर रहा है मैं वो मुझसे टेप रही है, हम ये slang यूज़ करते है तो उसी slang का फाइदा हम यहाँ पर उठाएंगे उससे टेपो, ग्रूप नामर 16 कहता है oxygen, sulfur, से टेपो, उससे टेपो तो यही है तरीका जो आपके periodic table है उनके important elements के sequence को याद करने का प्लीज इन tricks को एक बार जरू ट्राइ करिएगा चाहे तो आप इस वीडियो को दुबारा देखकर tricks को दुबारा समझ सकते हैं और एक बार इस song को repeat कर सकते हैं तीन-चार बार repeat करिए और फिर देखे कि आपके लिए helpful हो रही है या नहीं तो अगर मेरी periodic table के elements को learn करने का तरीका आपको पसंद आया तो please hit the like button and subscribe to biology at ease for the upcoming videos Thank you so much for watching the video